एवरीवन, GyanJag के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे 5 ईयर इंटीग्रेटेड M.Sc प्रोग्राम के बारे में, जो कि कहीं नहीं है, छत्तीसगढ़ में किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं है। इवन गुरु घासीदास सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जो कि एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है छत्तीसगढ़ में, उसमें भी इस तरह का इंटीग्रेटेड M.Sc पाठ्यक्रम या फिर M.Sc प्रोग्राम नहीं है। तो उसके बारे में आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी रायपुर छत्तीसगढ़ के द्वारा release notification centre for basic science admission notice, admission notice CBS EST 2022 5 year integrated M.Sc program BSc honours and M.Sc dual degree. इसी के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में क्या करेंगे, बात करेंगे क्लियरली। तो यहाँ पर अगर आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट किया है, अपना ट्वेल्थ कंप्लीट किया है और अपनी हायर स्टडी करना चाहते हैं, तो आपको बीएससी और M.Sc दोनों एक साथ डुअल डिग्री प्रोग्राम के लिए यहाँ पर एडमिशन के लिए यहाँ पर टेस्ट लिया जाएगा और उसी टेस्ट के स्कोर के बेसिस पर आपको एडमिशन दी जाएगी। फर्स्ट टाइम यहाँ पर पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी द्वारा इस तरह का डुअल डिग्री प्रोग्राम चलाया जा रहा है, कंडक्ट कराया जा रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं 5 year integrated M.Sc program in basic science, physics, biology, chemistry and mathematics at centre for basic science Pandit Ravishankar Shukla university Raipur Chhattisgarh में ये ये कोर्सेज क्या होंगी, कंडक्ट होंगी, ये वहाँ पर ये सारे कोर्सेज चलेंगे। तो आपको क्या करना है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप बिल्कुल ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है या फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, तो वो ट्वेल्थ है, देखेंगे अभी डिटेल। M.Sc प्रोग्राम के लिए टोटल 40 सीट, जिसमें से 20 नेस्ट के थ्रू आएंगे और जो नेस्ट के थ्रू नेस्ट क्वालिफाई करके आ रहे हैं उनको पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की क्या मिलेगी, पर मंथ स्कॉलरशिप भी मिलेगी। तो इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखें कि पढ़ाई करते करते आपको पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की स्कॉलरशिप मिलेगी। तो अगर 12 मंथ आप पढ़ रहे हैं तो ट्वेल्व इंटू फाइव मतलब सिक्सटी थाउजेंड एक साल में आपको क्या मिलेगी, फेलोशिप मिलेगी। चलिए देखते हैं क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, उसके बारे में। तो यहाँ क्लियरली आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि कैंडिडेट, कैंडिडेट को क्या होनी चाहिए, देखते हैं डिटेल में। तो यहाँ हम लोग क्लियरली देख रहे हैं स्क्रीन पर कि यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि कैंडिडेट के पास क्या होनी चाहिए, ठीक है, ट्वेल्थ मिनिमम क्या होनी चाहिए, यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए ट्वेल्थ क्या होनी चाहिए, उसके पास होनी चाहिए। Candidate seeking admission to the centre for basic science for the academic session 2020-23 should be from the science stream. Science stream से उसका ट्वेल्थ होना चाहिए। Having any combination of biology, chemistry, mathematics, physics. तो क्या या तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी उनके पास होनी चाहिए या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स मतलब साइंस ग्रुप के स्टूडेंट होना चाहिए अगर उनको यह टेस्ट देना है और यहाँ पर एडमिशन लेना है तो। In class twelfth candidate who have passed in twelfth examination are equivalent from recognized board in India appearing 2022 can appear in the entrance examination. और ऐसे कैंडिडेट भी क्या कर सकते हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं इसमें, जिनका तो अभी तक रिजल्ट नहीं आया है और उन्होंने ट्वेल्थ बोर्ड का एग्ज़ाम दिया है। उन एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट होने चाहिए ट्वेल्थ में, और वो क्या कर सकते हैं, वो बिल्कुल इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। Sixty percent mark marks general category के लिए, और जो रिजर्व कैटेगरी हैं एस सी एस टी कैटेगरी के लिए उनको 55 परसेंट उनको चाहिए उनके ट्वेल्थ में। तो ये थी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो कि आपको अप्लाई करते समय आपके पास ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। नंबर ऑफ सीट, तो नंबर ऑफ सीट कितने हैं, टोटल 60 रहेंगे, जिसमें 40 आएंगे, 40 EST मतलब आप एंट्रेंस के थ्रू एडमिशन होंगे और 20 नेस्ट के थ्रू। तो यहाँ पर जो सीट है वो S T S C O B C में आरक्षित रहेंगी, जैसा कि गवर्नमेंट रूल्स अकॉर्डिंग होता है। बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस जो आपका N C E R T based syllabus रहता है वही सिलेबस क्या होगा, लागू होगा। बात करें, अभी हम लोग सिलेबस को डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को बीच में स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, to apply for entrance examination candidate can fill, fill out the application form online और before thirty first May two thousand twenty through the link Pandit Ravishankar Shukla की वेबसाइट। मतलब आपको एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्या करना है, ऑनलाइन आवेदन भरना है, 31 मई से पहले आपको करना है। बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनको एक हज़ार रुपये, और जो रिजर्व कैटेगरी है जैसे कि एस टी एस सी उनको पाँच सौ पचास रुपये का क्या भरना है, फीस पे करना है। इससे रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरीज हैं तो आप लोग दिए गए ईमेल आईडी पर भी क्या कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए कुछ बातें और जानते हैं नेक्स्ट के बारे, इस टेस्ट के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन जानते हैं कि क्या और इन्फॉर्मेशन इम्पोर्टेंट है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो यहाँ आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे C B S entrance screening test, C B S का फुल फॉर्म ही है एंट्रेंस स्क्रीनिंग टेस्ट 2022, जो कि कौन करा रहा है, पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराएगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर, अ, मेंशन की हुई हैं कि नंबर ऑफ सीट्स का रिजर्वेशन कैसे होगा, एग्जामिनेशन रूल कैसे होंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में दिया गया है। एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोड ऑफ एग्जाम, तो mode of exam offline conduct होगा।
और कोविड नाइन्टीन के जो भी प्रोटोकॉल है उनको फॉलो करते हुए ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, कंडक्ट कराया जाएगा, जिसमें दो पार्ट होंगे, दो सेक्शन होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए होगा वो कंपलसरी होगा और पार्ट बी आपका क्या होगा, ऑप्शनल होगा। जो पार्ट ए है, ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ आपको, पार्ट ए है उसमें फिजिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री क्या होगा, कंपलसरी है, फिजिक्स और केमिस्ट्री कंपलसरी है। और पार्ट बी जो कि आपका ऑप्शनल है, तो उसमें या तो मैथमेटिक्स या तो बायोलॉजी आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप बायोलॉजी बैकग्राउंड के हैं तो आपको बायोलॉजी सेलेक्ट करना है, अगर आप मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से हैं तो आपको क्या करना है, मैथमेटिक्स बायोलॉजी सेलेक्ट करना है। तो फिजिक्स के कुल 50 क्वेश्चन आएंगे, 1 से 50, फिर केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन आएंगे जो कि इक्यावन से लेकर 100 होंगे, और 50 क्वेश्चन आएंगे या तो मैथमेटिक्स के या तो बायोलॉजी के, जो कि नंबर 101 से लेकर 150 नंबर के क्वेश्चन में रहेंगे। ये तो हो गई आपका एग्जामिनेशन स्कीम की कि किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और कितने पार्ट में होगा। अब देखते हैं मार्किंग स्कीम। तो मार्किंग स्कीम में क्या होगा कि अगर आप सही उत्तर देते हैं तो एक मार्क्स आपको प्रदान किया जाएगा, और अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो आपको कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग का कोई भी यहाँ पर प्रावधान नहीं रखा गया है। तो ये चीज़ अच्छी है कि आपको नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं रखा गया है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। हमने मार्किंग स्कीम देख ली। अब थोड़ा अब कुछ और चीज़ें हम लोग डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको किसी तरह का डाउट ना रहे। क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आए, आएगा, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन पेपर क्या है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा। तो ऐसा नहीं है कि केवल इंग्लिश में आएगा और हिंदी में, दोनों लैंग्वेज में आएंगे। बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस आपका क्या होगा, इलेवन ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी की सिलेबस है, जो आप ट्वेल्थ की सिलेबस आप पढ़ते हो अभी इलेवन ट्वेल्थ में, वही आपका एग्ज़ाम में आएगा। तो यहाँ पर क्लियर उन्होंने लिखा है कि इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी बुक की क्या होंगी, तो वहीं से क्वेश्चन आएंगे। एक बार थोड़ा सा डिटेल में सिलेबस वगैरह को भी देख लेते हैं और कुछ अन्य इन्फॉर्मेशन को भी देख सकते हैं। फीस तो हमने देख ही चुके हैं कि एक हज़ार रुपये क्या होगा जनरल कैंडिडेट के लिए और पाँच सौ पचास रुपये जो रिजर्व कैटेगरी हैं उनके लिए। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो कि आपको याद रखने चाहिए, उन डेट को हम लोग ध्यान में रख लेते हैं। दो में से क्या है, दो में से आप ऑनलाइन आवेदन क्या कर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं। लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन करने की, वो है इकतीस मई। एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं छः जून मंडे को, और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो होगा जून दस दो हज़ार बाईस बारह पी एम से लेकर तीन पी एम, मतलब जून को।
ठीक है, 10 जून को होगा 12 से लेकर 3 पीएम, यानी 3 घंटे का टोटल क्या होगा आपका आंसर होगा, आपका टेस्ट होगा। उसके बाद display model answer key on website, तो मॉडल आंसर की आपको 10 जून को ही वेबसाइट में मिल जाएगा। और आप क्या कर सकते हैं, जो भी आप ऑब्जेक्शन लगाना चाहते हैं तो 13 जून तक कर सकते हैं। रिजल्ट 17 जून को क्या होगा, फ्राइडे को डिक्लेयर कर दिया जाएगा। उसके बाद क्या होगा, ठीक है, काउंसलिंग वगैरह और फीस पेमेंट, ये सारी चीज़ें क्या होंगी, कंडक्ट होंगी, काउंसलिंग चीज़ें होंगी कि आपको एडमिशन लेना है नहीं लेना है, ये सारी चीज़ें फॉलो करनी होगी। चलिए कुछ और चीज़ों के बारे में हम लोग ध्यान देते हैं, सिलेबस के बारे में। अभी तो केवल इतना ही आपको ध्यान रखना है और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे तो हम लोग बाद में देखेंगे एक बार फिर जब आपका टेस्ट क्वालिफाई हो जाएगा तब। अभी हम लोग देते हैं सिलेबस, तो यहाँ आप देख सकते हैं बायोलॉजी का सिलेबस दिया हुआ है, साथ ही साथ बायोलॉजी के इतने सारे पोर्शन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो टोटल एनसीईआरटी फॉलो किया गया है केमिस्ट्री के। उसके बाद यहाँ पर सिलेबस भी दिया हुआ है, आप वेबसाइट से क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। मैथमेटिक्स का सिलेबस, तो इस तरह से टोटल सिलेबस टोटल पेपर आपका सिलेबस इस तरह से दिया हुआ है। तो आई होप जितने भी ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट हैं जो अभी पढ़ रहे हैं वो क्या करेंगे, वो इस इस फॉर्म को फिलअप करेंगे और अपनी हायर स्टडी अच्छे जगह से परस्यू करेंगे जिसमें उनको फेलोशिप भी मिले। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो से रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स पर टाइप करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचते रहे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।